जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय, गोडसे मुर्दाबाद। दी Public India में आज मैं ये बात करना चाहता हूँ कि भारत के सामने एक बहुत बड़ा आर्थिक संकट पैदा हो गया है, जिसकी जानकारी ज्यादातर लोगों को नहीं है। हालाँकि विषय जो है वो तकनीकी है, लेकिन मेरे देशवासियों को, मेरे प्यारे भाई बहनों को, देश के, भारतवर्ष के, ये जानना आवश्यक है कि देश को अर्थशास्त्र ना जानने वाले और अनर्थशास्त्र के छात्रों ने देश की अर्थव्यवस्था को कितनी बर्बादी के स्तर पे पहुँचा दिया है। क्योंकि विषय तकनीकी है तो मैं बड़े साधारण शब्दों में समझाने का प्रयास करूँगा। देखिए, आज की तारीख में एक डॉलर की कीमत चौरासी दशमलव जीरो पांच रुपए हो गई है, माने चौरासी रुपए का एक डॉलर मिलता है। अगर एक डॉलर खरीदे तो चौरासी रुपए आपको देने पड़ेंगे। अगर आपके पास एक डॉलर है तो आपको चौरासी रुपए मिलेंगे, मतलब मोटा मोटा। वैसे बाइंग सेलिंग का रेट अलग होता है, लेकिन मोटे तौर पे समझ लीजिए। जब देश के अंदर मनमोहन सिंह की सरकार थी, उस समय जब मोदी जी ने सरकार हाथ में ली थी, उस समय डॉलर की कीमत बासठ रुपए थी। बासठ रुपए से आज चौरासी रुपए हो गया है। इसका मतलब यह है कि करीब 25-30 परसेंट, पच्चीस तीस प्रतिशत रुपए का अवमूल्यन हुआ है। और उस समय के बड़ी नेत्री हुआ करती थी भारतीय जनता पार्टी की, जो कहा करती थी कि जब रुपया गिरता है तो देश के प्रधानमंत्री की प्रतिष्ठा गिरती है। और हम जब मोदी जी की सरकार बनेगी तो एक रुपए का एक डॉलर कर देंगे। एक रुपए का एक डॉलर तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ एक डॉलर के चौरासी रुपए हो गए जो बासठ रुपए थे। अब ये समझने का प्रयास करते हैं हम कि डॉलर के बढ़ने घटने से क्या देश की अर्थव्यवस्था बर्बाद होती है, या ये एक ऐसा मुद्दा है जिससे देश की जनता को बहुत ज्यादा इसके बारे में जानने की आवश्यकता नहीं। वास्तविकता में डॉलर का मजबूत होना और रुपए का कमजोर होना एक बहुत बड़ी बदहाली की ओर दिखाता है कि देश बढ़ चला है। मैं समझाने का प्रयास करता हूँ कैसे। आप अगर सुनते होंगे, टेलीविज़न चैनल्स में सुनते होंगे, यूट्यूब चैनल्स में सुनते होंगे, तो एक विषय पे लोग ज़्यादा बात करते हैं कि साहब जब विदेश से कोई चीज़ आप इंपोर्ट करेंगे, आयात करेंगे, तो आपको ज़्यादा पैसे देने होंगे। जैसे मान लीजिए आपने कोई सौ डॉलर की चीज़ अमेरिका से मंगाई, सौ डॉलर, तो जब बासठ रुपए का डॉलर था तो आपको छह हज़ार दो सौ रुपए देने पड़ते थे। अब चौरासी रुपए का डॉलर है तो आपको आठ हज़ार चार सौ रुपए देने पड़ेंगे। तो आयातित माल महँगा हो जाएगा। जब आप कोई चीज़ निर्यात करेंगे, अगर आप सौ डॉलर की चीज़ निर्यात करेंगे तो पहले आपको उसके चौसठ सौ रुपए मिलते थे, अब उसके बासठ सौ रुपए मिलते थे, अब चौरासी सौ रुपए मिलेंगे। इसका मतलब रुपया का कमज़ोर होना जो आयात करते हैं उनके लिए नुकसानदायक है और जो निर्यात करते हैं उनके लिए फ़ायदेमंद है। अब आप कहेंगे, जब भी भक्तगणों से बात होती है, जब सोशल मीडिया पे बात होती है, तो कहते हैं कि नहीं, हमारा ही रुपया केवल उसका मूल्य नहीं हुआ है, वो कमज़ोर नहीं हुआ है, दूसरे देशों की करेंसी भी डॉलर की तुलना में डेप्रिशिएट हुई है, उसका मूल्यन हुआ है। देखिए, कुछ देशों की अर्थव्यवस्था पे उनकी करेंसी का वीक होना उनके लिए फ़ायदेमंद है और हमारे जैसे देश के लिए हमारी करेंसी का वीक होना हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। अब आप कहेंगे ये कैसे? इस तरह से जैसे चीन है, जापान है, कोरिया है, ये ऐसे देश हैं जिनकी इकोनॉमी, जिनकी अर्थव्यवस्था निर्यात पर निर्भर करती है। ये निर्यातक देश हैं। गल्फ कंट्रीज़ हैं, ये निर्यातक देश हैं। रूस जो है निर्यातक देश है, अमेरिका निर्यातक देश है, क्योंकि इनकी अर्थव्यवस्था निर्यात पर डिपेंडेंट है। और मैंने पहले आपको बताया कि वीक करेंसी का फ़ायदा होता है निर्यातकों को, और ये निर्यातक देश हैं। अगर विश्व के गिने चुने ऐसे देशों की बात की जाए जो आयातक देश हैं, जिनकी इकोनॉमी इंपोर्ट डिपेंडेंट है, उसमें भारतवर्ष एक बहुत बड़ा स्थान रखता है, क्योंकि हमारे यहाँ क्रूड जो है 80 परसेंट इंपोर्ट होता है, गोल्ड इंपोर्ट होता है।
और हमारा हमेशा इंपोर्ट जो है एक्सपोर्ट से ज़्यादा होता है। अब इसे कहते हैं ट्रेड डेफिसिट, क्योंकि हमें इंपोर्ट करना आवश्यक है। अगर पेट्रोल, अगर क्रूड इंपोर्ट नहीं करेंगे तो देश के अंदर अर्थव्यवस्था चौपट हो जाएगी, क्योंकि तेल की आवश्यकता इंडस्ट्री को चलाने के लिए होती है, अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए होती है। तो ये बात कहना कि बाकी देशों की भी करेंसी वीक हो रही है डॉलर की तुलना में, यह हास्यास्पद है, क्योंकि चा, चाइना और जापान चाहते हैं कि उनकी करेंसी वीक हो। क्योंकि मान लीजिए चाय हम बेचते हैं हम, और चीन भी बेचता है, और अमेरिका मान लीजिए खरीदता है, तो जिसकी करेंसी ज़्यादा वीक होगी उसको चीन या इंडिया को अमेरिका में चाय निर्यात करने में कंपैरेटिव एडवांटेज होगा। जिसकी करेंसी वीक होगी तो एक्सपोर्टर्स को फ़ायदा होता है। तो चीन ये कभी नहीं चाहेगा, क्योंकि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड देश है, कि उसकी करेंसी इतनी स्ट्रांग हो जाए, मज़बूत हो जाए कि उसकी चाय अमेरिका में लोग ना मंगाएँ और हिंदुस्तान की चाय मंगा लें, तो वो अपनी करेंसी को वीक रखता है। लेकिन क्योंकि हम इंपोर्ट ओरिएंटेड हैं, हम आयात मूलक देश हैं, इसलिए हमारे लिए अपनी करेंसी का स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा, ये तो चलिए एक मुद्दा हुआ। जो असली मुद्दा है जिसको लोग इग्नोर कर देते हैं, जिससे मैं बहुत ज़्यादा चिंतित हूँ, और इसीलिए मैंने सोचा कि ये तकनीकी विषय होने के बावजूद अपने देशवासियों को बताऊँ कि मूर्खों ने हमारी देश की अर्थव्यवस्था को किस बदहाली की स्थिति में पहुँचा दिया है। आपको बार बार बताया गया कि हमारे देश का जो लोन था, पूरा डेट था, जो हमने लोन ले रखे थे, वो करीब बावन लाख करोड़ थे 2014 में। आज करीब 205 लाख करोड़ है, मतलब चार गुने बढ़ गए। जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, रोड देख रहे हैं, ब्रिजेस देख रहे हैं, मेट्रो देख रहे हैं, इसमें ज्यादातर इंटरनेशनल लोन्स हैं और ज्यादातर लोन्स डॉलर में है। लोन तो ले लिया आपने, अब इसका भुगतान करना है, और जो भुगतान आप करेंगे, ब्याज का भुगतान करेंगे और मूलधन का भुगतान करेंगे। जैसे आप भी कोई बैंक से, इंडियन बैंक से लोन लेते हैं तो मूलधन भी देते हैं, प्रिंसिपल इंस्टॉलमेंट भी देते हैं और इंटरेस्ट इंस्टॉलमेंट भी देते हैं। लेकिन भारत के अंदर अगर आप लोन लेंगे तो अगर वो 10 परसेंट भी मिलेगा और कोई इंडस्ट्री अगर इंटरनेशनल लोन लेगी, फॉरेन करेंसी लोन लेगी, तो तीन चार परसेंट मिलेगा, क्योंकि बाकी देशों में इंटरेस्ट रेट बहुत कम है। अमेरिका में भी बहुत कम है, जापान में तो बहुत ही कम है।
और क्योंकि उनके इंटरेस्ट रेट कम है, अगर 0.5 परसेंट का इंटरेस्ट रेट है, अगर उन्हें तीन परसेंट भी इंटरेस्ट मिल रहा है तो उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और भारत को भी फ़ायदा है कि यहाँ पे सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट है, तीन परसेंट मिल रहा है तो हमें सस्ता मिल रहा है, इसलिए हम इंटरनेशनल, मान लीजिए कोई इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल लोन ले ले, इंटरनेशनल लोन ले ले तीन परसेंट पे, तो उसका इंटरेस्ट तो कम हो गया, यहाँ तकनीकी विषय समझिए। लेकिन जब वो प्रिंसिपल का भुगतान करेगा तो अगर बासठ रुपए का डॉलर है और उसने एक लाख डॉलर लिया तो उसको भुगतान करना पड़ेगा बासठ लाख रुपए का। और अगर चौरासी रुपए का डॉलर हो गया तो उसको भुगतान करना पड़ने का चौरासी लाख रुपए। इसका माने इंटरेस्ट में तो थोड़ा बहुत उसको फ़ायदा होगा, लेकिन प्रिंसिपल में उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। और क्योंकि हमारे देश का इस समय विदेशी ऋण हाईएस्ट लेवल पे है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे हमने अनाप शनाप पैसा उठाया हुआ है, और क्योंकि रुपया वीक होता जा रहा है, इसलिए हमारे विदेशी ऋण के भुगतान की बहुत बड़े भुगतान की हमें आवश्यकता होगी। अच्छा, ये भुगतान आप तब कर सकते हैं, आप भी अगर किसी की इंडस्ट्री है, दुकान है, अगर आपका इनकम एक लाख रुपए है और आपका कोई लोन नहीं है, आपकी एक आर्थिक स्थिति है, लेकिन अगर आपकी इनकम एक लाख रुपए है और पाँच करोड़ का लोन लें, उसके बावजूद अगर आपकी इनकम एक लाख रुपए है तो आप ऋण का न तो मूल का भुगतान कर पाएँगे ना ब्याज का भुगतान कर पाएँगे। और भारत के साथ वही हो रहा है। मनमोहन सिंह के जमाने में भी सात परसेंट के आसपास की जीडीपी ग्रोथ थी और मोदी जी के जमाने में भी जीडीपी ग्रोथ सात परसेंट के आसपास है। माने इनकम ग्रोथ नहीं हुई, लेकिन लोन चार गुने हो गए। अब जब चार गुने लोन हो गए तो इन लोनों का भुगतान आप कैसे करेंगे? तो इसका मतलब यह है कि पुराने लोन का भुगतान आप अपनी इनकम बढ़ा के न करने के बजाय नए लोन लेके करने का प्रयास कर रहे हैं। You are in a debt trap. और ये देश की जनता को, क्योंकि आर्थिक मामलों में बहुत ज़्यादा रुचि भी नहीं होती है, तकनीकी विषय इसलिए समझने का प्रयास भी नहीं करते हैं, लेकिन समझना चाहिए। ये जो सड़कें आपको दिखाई पड़ रही हैं, ब्रिजेस आपको दिखाई पड़ रहे हैं, जिसमें टोल टैक्स के माध्यम से आपसे पैसा लूटा जा रहा है। दो लाख करोड़ का साहब टोल टैक्स हो गया, दो लाख करोड़ का जीएसटी हो गया। अरे ये जनता गरीब और मध्यम वर्ग जनता से आप लूट रहे हैं। बड़े बड़े कार चलाने वाले और बड़े बड़े पूंजीपतियों की कारें सर्राटे से दौड़े, फर्राटे से दौड़े, उसके लिए गरीब और मध्यम वर्ग से आप पैसा लूट रहे हैं। और जब उनकी आमदनी कम हो रही है तो वो खरीदारी कम कर रहे हैं और जीडीपी ग्रोथ नहीं हो रही है।
एक और चीज समझिए, जब ये रुपए डॉलर चौरासी रुपए का होता है, आप विदेश जाते हैं, आपके बच्चे विदेश में पढ़ते हैं और मान लीजिए आपका एक हजार डॉलर का खर्चा है, पहले आप बासठ हजार रुपए खर्च करते थे, अब आप चौरासी हजार रुपए खर्च कर रहे हैं। माने विदेश भेजना आपके बच्चों के लिए मुश्किल हो गया है। और विदेशी जब हिंदुस्तान आता है उसको अब कम पैसे खर्च करने पड़ते हैं, क्योंकि एक डॉलर में उसको बासठ रुपए की चीज मिलती थी, अब एक डॉलर में उसको चौरासी रुपए की चीज मिलती है, उसको फायदा हो रहा है। अच्छा, आपका इंपोर्ट क्यों बढ़ रहा है, आयात क्यों बढ़ रहा है? इसलिए बढ़ रहा है कि आपने अपने देश में नारा तो दे दिया आत्मनिर्भर भारत, लेकिन आपने बनाया नहीं आत्मनिर्भर भारत। आपने मैन्युफैक्चरिंग को और प्रोडक्शन को बढ़ाने का प्रयास नहीं किया, नई इंडस्ट्री लगाई नहीं, केवल जुमलेबाजी की, मूर्तियाँ बनाई, स्टैचूज बनाई, बड़े-बड़े इवेंट्स किए, इवेंट मैनेजमेंट किया, और वो मूर्तियाँ जो स्टैचूज बनाई वो टूट गई, वो अलग मुद्दा है। लेकिन इंडस्ट्री नहीं लगाई, और इंडस्ट्री नहीं लगाई और मैन्युफैक्चरिंग नहीं होगी तो यहाँ की देश की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा, और वो सारा का सारा इंपोर्ट आप चीन से कर रहे हैं, जिसको आप दिन भर हमारे भारतवासियों को उत्तेजित करते रहते हैं चीन से, आपका इंपोर्ट चीन से बढ़ता चला जा रहा है। माने हमें तो भड़का जाता है चीन से और हम चीनी झालर दिवाली में नहीं खरीदते, लेकिन सारे इक्विपमेंट चीन से आ रहा है भारतवर्ष के अंदर, और पैसे का भुगतान हो रहा है। आनंद से हमारे देश की संपत्ति को चीन की आर्थिक व्यवस्था को सुधारने में खर्च हो रहा है और हमको उलझा रहे हैं कहीं और। तो देशवासियों के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है कि ये मुद्दा जो आप समझ रहे हैं, जिस पे आप ध्यान नहीं दे रहे हैं, इस पे ध्यान देने की आवश्यकता है, इसको समझने की आवश्यकता है, और ये समझने की आवश्यकता है कि अगर रुपया इसी प्रकार से कमजोर होता रहा और डॉलर मजबूत हो रहा, उसकी तुलना में हमारा रुपए को मजबूत करने का प्रयास एक्सपोर्ट को बढ़ा के नहीं किया, और एक्सपोर्ट तब बढ़ेगा जब आपकी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी, जो अपने देश की आवश्यकता खपत को पूरा करके आप विदेश भेज पाएँगे, तो देश एक बहुत बड़े आर्थिक जंजाल में फंसने वाला है। और चौरासी दशमलव जीरो पांच रुपए का एक डॉलर ये संकेत दे रहा है कि हम उसी रास्ते पे हैं जिस रास्ते पे पड़ोसी देश पड़े थे और बाद में क्या समस्या हुई थी वो आपने देखा होगा। तो मैं तो देश की जनता से निवेदन करना चाहता हूँ, मुद्दा चाहे कितना भी अर्थशास्त्र से संबंधित हो, लेकिन देश से संबंधित है, इसलिए आपको इसे समझना चाहिए, इसको पढ़ना चाहिए, इसके बारे में ज्ञान अर्जित करना चाहिए, डिस्कशन करना चाहिए, और सरकार को यह कहना चाहिए कि आप तो एक रुपए का एक डॉलर करने आए थे, एक डॉलर पहले बासठ रुपए में होता था, अब चौरासी रुपए में हो गया। महाराज अर्थशास्त्र करिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से और एंटायर पॉलिटिकल साइंस से अर्थव्यवस्था देश की नहीं चलती। अच्छे अर्थशास्त्रियों का सहयोग लीजिए और देश की अर्थव्यवस्था, क्योंकि देश सबका है, मिला जुला देश है, साझा देश है, तो सबकी सुनकर सही निर्णय लीजिए। हिंदू मुसलमान का नैरेटिव देश को आगे नहीं बढ़ा रहा है, लेकिन ध्यान आपने भटकाने का तो बहुत प्रयास किया, दस साल भटका दिया, लेकिन अब जनता मूल प्रश्नों पे वापस आ रही है। इसलिए ये जवाब दीजिए कि रुपया कमजोर क्यों होता जा रहा है और आपके फॉरेन करेंसी लोन का भुगतान आप कैसे करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, प्रणाम।